आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिन अंग 29 नवंबर 2022 का संभूर राशिफल उससे पहले आज के दिन का जो पंचांगा उसके बारे में चर्चा करेंगे आज के जो दिन है मंगलवार का है शुबकरुत नाम सबस्तर है सुर्य का दक्षिन आयन चल रहा है एमत रुतु है मारकर शिक्ष मैना है शुकलपक्ष की चटवी दिती है नक्षतर श्रवन है योग धुरुव है दिन का जो करण है वो तैतिल है और जो रात का करण है वो गर आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुवात होगा दोपर 12 बचकर 15 मिनिट से लेकर 1 बचकर 36 मिनिट तक और अभिजितमूर्थ दोपर 11 बचकर 12 बचकर 49 मिनिट तक का होगा गुलिक काल और अभीजीत मूर्थ दिन के शुबक अलावदी कह जाते हैं इसमें किसी भी प्रकार के महतुबुणकाम या फिन्यन ने आप ले सकते हो उसी प्रकार आज के दिन का जो राहुकाल है वो शुरुवात होगा तो फिर दो बचकार शुबक अलावदी कह जाते हैं इसमें किसी भी प्रकार के महतुबुणकाम या फिन्यन ने बिलकुल भी नहीं लेना उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है ये चंद्रमा मकर राशी में ब्रहमन करेगा शाम साथ बचकर एक कॉन मिंट के बाद ये चंदरमा कुम्ब राशी में ब्रह्मन करेगा ये चंदरमा शनी के साथ युतियोग करने जा रहा है मंगल के साथ रिकोन योग करने जा रहा है बुद्ध के साथ लाव योग करने जा रहा है आजे के दिन मंगल और बुद्ध का प्रतियोग होने जा रहा है और शुक्र और हर्षल का शड़ाश्टक योग भी होने जा रहा है यह गरसिती सामने रखते हुए 12 राशियों का राशिफल क्या होगा इस विशय पर अब हम चर्चा करेंगे सबसे पहली राशी है मेश राशी मेश राशी के दशम बहुमें चंदरमा का gramन है वही पर सित हाशनी के साधिया चंदरमा योधियोग करने जा रहा है आपके इद्वीतियो बहां मेशित्मzahl के साध्य चैन्रमा वियूग भी करने जा रहा है काफी जैदा महत्पन दाव दीन साबित होगा जो भी आपका कारशेत्र है वहापर जो लोग होंगे उनसे आपको काफी अच्छी मदद मिल सकती है आपके कारशेतर के बारे में कुछ अच्छी खबर भी मिल सकती है आपके घर की जो लोग हैं उनके साथ आपके हार्मनी काफी अच्छी देखे जाएगी कुछ अच्छे लाव अगरा मिलते हुए भी नज़र आएंगे उसी परकार आजे के दिन शुक्रो और हर्शल का शडाश्टक योग होने जा रहा है उसी परकार भुद्ध और मंगल का प्रतियोग भी होने जा रहा है तो आनेवले दोसेते इंदिनों में आपकी जो वैवाई जोड़िदार है उसमें आप फच सकते हो, documentation के बारे में कोई भी बात है, कोई भी काम है, किसे कोई commitment, promises, ये जो बाते हैं, वो बिल्कुल भी नहीं करना, उसी प्रकार स्वास्त के बारे में भी, आने वाले दो से दिन दिनों में ध्यान देना आवश्यक होगा. इसके बात की जो राशी है, वो है व्रिशब राशी. व्रिशब राशी के भाग्य बाव में चंद्रमा का ब्रहमन है, वही पर सिचनी के साथ ये चंद्रमा युतियोग करने जा रहा है, आपके राशे में से तवकरी मंगल के साथ ये चंदरमा त्रिकोनिय करने जा रहा है आपके सब्तमबाव में से बुद्ध के साथ ये चंदरमा लाब योग भी करने जा रहा है काफी ज़्यादा महत्वपण दिन होगा आज का जो दिन है आपके लिए काफी ज़्यादा शुबुपलदाई साबित होगा आपका जो भी कारिक्षेतर है उससे related भविशे के बारे में कुछ अच्छे planning बगरा हो सकते है जो कि आपके लिए भविशे में जाके काफी ज़्यादा उप्योक्त साबित हो सकते है आज का जो दिन है थोड़ा आपका बाहर घुमना फिरना भी ज़्यादा हो सकता है कास करके आपके वाई-वाई जुड़िदार है उनके साथ आपकी जो relationship है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी अगर आप किसे नोकरी में काम करते हैं तो वहाँ पर भी जो बाते हैं काफी अच्छी देखी जाएगी अगर आप शेयर मार करेंट करते हैं तो अच्छी लाव अगरा मिल सकते हैं उसी प्रकार अगर आप किसे के relationship में है तो आप दुनों में जो harmony है वो भी काफी अच्छी देखी जाएगी इस प्रकार आपके भाग्यबाव में सिद आपके आपी के राशे में सिद मंगल के साथ आपके सब्तम बाव को जो बुद्ध है वो प्रतियोग करने जा रहा है और आपके सब्तम बाव में से शुकर के साथ भी यह बाव को जो हर्शल है वो शड़ाश्टक योग करने जा तो आने वाले 2-3 दिनों में अगर आप किसे के relationship में हैं तो वहाँ पर चोटी मूटी बातों को लेकर तकरा हो सकती है और वो काफी बढ़ भी सकती है उसे प्रकार आपके जो खर्चे होंगे उसके उपर भी थोड़ा ध्यान देना होगा आने वाले 2-3 दिनों में स्वायम के स साथिया चंद्रमा यूतियोग करने जा रहा है आपके वेया वामेसित मंगल के साथिया चंद्रमा तरिको नियोग करने जा रहा है और आपके शर्ष्ट वामेसित बुद्र के साथिया चंद्रमा लाव योग भी करने जा रहा है स्वास्त के बारे में ध्यान रखना बहुत इसे परकार आपके सच्ट वाओ के शुक्र के साथ आपके लाब वाओ को जो हर्शल है वो शड़ाश्टा क्यों करने जा रहा है काफी ज़्यादा महें तुपने दिन होंगे आने वले दो से तीन दिने में आपको छोटी मूटी बातों को लेकर स्ट्रेस टेंशन आ सकते हैं स वहाँ पर भी उतार चड़ाव आने की संभावना ज्यादा बन रही है इसके बात की जो राशी है वो है करक राशी करक राशी के सब्तम वाओ में चंद्रमा का ब्रह्मन है वह पर सिथ शनी के साथिया चंद्रमा यूतियोग करने जा रहा है आपके लाब वाओ में सिथ वाई जो डिदर है उनके साथ आपके जो तानमेल है वह काफी अच्छा देखा जाएगा उस प्रकार अगर आप किसी के रिलेशन्शिप में है तो वहाँ पर भी आप दोनों में जो हार्मनिय वह काफी अच्छी देखे जाएगा अगर आप शेर मारकर में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाव अगरह मिले की संपबना काफी अच्छी बन रही है आपके पचमबह में सित्बुदर के साथ आपके लाव बभाव का जो वाकरी वंगल है वंपरतीयो करने जा रहा है और आपके पचमबह में सीद्शुक्र के साथ आपके धश orphan का जो वोगर फ़ है वह शड़ाश्टा क्यों करने जा रहा है तो आने वाले दो से तीन दिनों में पैसे के मामलत में जो भी आपके बाते रहेंगे उसके उपर सुक्ष्मता से ध्यान देना आवश्रक होगा अगर आप इस दो तीन दिनों में कई बाहर घुमना फिरना चाहते हैं तो स्वास्त के बारे में ध्यान रखना बहुत ही जादा आवश्रक होगा उस परकार आपके घर के जो लोग होंगे उनकी स्वास्त के बारे में भी आने वाले दो से तीन दिनों में ध्यान देना आवश्रक होगा इसके बाद के जो राशी है वो है सिंग राशी सिंग राशी के शष्ट भाव में चंद्रमा का ब्रहमन है वही परसेशनी के साथ ये चंद्रमा यूतियोग करने जा रहा है आपके दशम भाव मिस्त मंगल के साथ ये चंद्रमा त्रिकोन योग करने जा रहा है आपके आपको स्वयंत के स्वास्त के बारे में ध्यान देना काफी जादा आवश्यक होगा आपका जो भी कारशेतर है उससे रिलेट कहीं बाहर घुमना फिलना भी हो सकता है लेकिन आज का जो दिन है सबसे महत बुर्णबाद जो भी आपका कारशेतर है वहाँ पर आपके काम के काफी ज़्यादा सराना हो सकती है आज की दिन में आपको कुछ लाब वगरा भी मिलने की संभावना काफी अच्छी बन रही है उसी प्रकर आज एकी दिन आपको चतुरत बाव में से बुद्ध के साथ आपके दशन बाव को जो वकरी मंगल है वो प्रतियों करने जा रहा है उसे प्रकर आपके चतुरत बाव में से शुक्र के साथ आपके भाग्यबाव को जो हर्शल है वो शड़ाश्टक योग करने जा रहा है आज का जो दिन है या फिर आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो खर्चे रहेंगे आपके पैसे के मामलाद में किसी भी प्रकार के बड़े ट्रांजेक्शन रिस्क लेकर बिल्कुल भी नहीं करना उसमें आप बुरी तरह से फस सकते हो अलिकि आने वाले दो से तीन दिनों में आपका जो भी आपके डॉकमेंडेशन के बारे में जो भी काम है वो भी नहीं करना उसमें आपकी जो अंदाज है वो काफी ज़्यादा चूख सकते हैं तो ध्यान द Katy रखिए उसे प्रकार आनवाले दो से तीन दिनों में आपका Bowl का अलग ही प्रकार के अनुबव मिल सकते हैं, जो की नेगेटिव होंगे. इसके बाद के जो राशी है, वो है कन्या राशी. कन्या राशी के पंचम भावमे चंद्रमा का ब्रहमन है, वही पर से शनी के साथ यह चंद्रमा युतियो करने जा रहा है. काफी अच्छा दिन है आपके लेकास करके अगर आप किसे के रिलेशन्शिप में है उनके साथ आपकी जो हार्मनी है वो बहुत ही अच्छे देखे जाएगी आपके भागय का साथ काफी अच्छा मिल सकता है अनवाकिशित लाव अगरा मिलने की संभावना भी काफी अच्छी बन रही है आज के दिन कही बाहर गूमना फिर ना आपके जो रिलेशन्शिप में विखती है उनके साथ हो सकता है उसे प्रकार आपके त्रितियों बाव में से शुक्र के साथ आपके अश्टम बाव को जो हर्शल है वो त्रिकोनियों करने जा रहा है और आपके त्रितियों बाव में से बुद्दा के साथ आपके भागे बाव को जो वकरी मंगल है वो प्रतियों करने जा रहा है इसके बात के जो राशी है वो है तुला राशी तुलाराशिक कि जो चत्तमी तो बहुम्यच昨ंद्रमा का बरहमन है वय पर शिद मंगल के शाथैस चंद्र मा रामा आत्री को करने जा रहा है तो आज का जो दिन है आपके घर पर रहना है आराम करना हो आपको मिल ? अभी घर के जो बुज़र उपकिते होंगे उनके साथ आपकी जो हार्मनी है वो बहुत ही अच्छी देखे जाएगे उसी प्रकार अगर आप विभाई तो आपके जो वाई-वाई जो इदर है आप आप में जो वितने वेरिष्टे हैं वो काफी जदर नॉर्मल हो सकते हैं आ प्रकार और आपके दवीतियों भाव में तीत बुद्ध के साथ चूहिए मचाख सकते हैं उसी प्रकार पैसे के मामलात में भी किसी प्रकार के बड़ी transaction आने वाले दो से तीन दूने में बिल्कुल भी नहीं करना इसके बाद कि जो राशी है वो है वृच्चिक राशी वृच्चिक राशी के तरीतिया वहां में चंद्रमा का ब्रह्मन है वह ये परसिशनी के साथ ये चंद्रमा यूतियोग करने जा रहा है आपके सब्तम्बाव में सिद्वक्री मंगल के साथ ये चंद्रमा तरीकोनियोग करने जा रहा है आपके राशी में सिद्वुद्ध के साथ ये चंद्रमा लाबयोग भी करने जा रहा है उस प्रकार आपके राशी में से शुक्र के साथ आपके शष्टबाव को जो हर्शले वो शड़ाश्टर को करने जा रहा है और आपके राशे मेंसे बुद्र के साथ आपके साथ तुमा को जो बकरी मंगल है वो प्रतियोग करने जा रहा है आज का जो दिन है काफी ज़्यादा बिज्य दे साबित होगा मैं तो पुर्ण काम आप में ले सकते हो और जो ऐसे काम जो कि कई दिनों से अटके हुए है वो आज के दिन पूरे होने के समवनों काफी अच्छे बन रही है आपके जो वैवाइक जब इदर है उनके साथ भी आपके जो ट्यूनिंग होगी वो काफी अच्छे देखी जाएगे कुछ अच्छे लाव अगर आभी मिल सकते हैं तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए काफी अच्छा और शुफलताई साबित होगा आपी के राशी में से बुद्ध के साथ आपके सप्टम्बा का जो वकरी मंगल है वो प्रती यूग करने जा रहा है उसे प्रकार आपी के राशी में से शुकर के साथ आपके शाष्टबाव का जो वकरी हर्चर है वो शाड़ाष्टब यूग करने जा रहा है तो आने मेले दो से तिन दिने में खुद की स्वास्त के बारे में ध्यान रखना बहुत ही ज़ादा आवश्यक होगा स्वास्त के बारे में कोई तक्लिवे कोई परिशानिया सामने आ सकती है तोड़ा सा ध्यान देखे आगे चलना आवश्यक होगा इसके बाद के जो राशी है वो है धनुराशी जो दिन है पैसे के बार हमें थोड़े सामाय बनलसावित होगा कास करके अगर अपने लॉंग टर्म में कोई इन्वेस्टमिंग की है तो उसके जो returns है, आज के दिन आपको मिल सकते हैं, या फिर उसके बारे में वह अच्छी बात है मुझे आज के दिन आपको मिल सकते हैं। उसकी परकार आपके वैवाइगा जो ड़ना इसाथ अपकी जो relationship है, जो harmony है, वह काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसे प्रकार अगर आप किसी के रिलेशन्शिप में है तो आप दोनों में जो हार्मनी है वो काफी अच्छी देखे जाएगी कहीं बाहर घुनना फिरना भी हो सकता है शाम नौ बचकर एक काउन मिंड के पाद ये चिनर में आपके तृतिया भाव में भ्रमन करेगा आपके व वे भाव में सिद्ध बुदर के साथ आपके शाष्टा भाव का जो वकरी मंगल है वो प्रतियोग करने जा रहा है तो आने वाले दोसे तीन दिनों में आपको अगर आप किसी के रिलेशन्शिप में है तो वहाँ पर चोटी मोटी बातों को लेकर ता करार हो सकती है राशी है वो है मकर राशी में चंद्रमा का ब्रह्मान है और वही पर सिशनी के साथ या चंद्रमा यूतियोग करने जा रहा है आपके पंचमबाव में सिद्ध वकरी मंगल के साथ या चंद्रमा त्रिकोनयोग करने जा रहा है आपके लाववाव में सिद्ध बुदर के सा हार्मनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी आज के दिन आपको लग फैक्टर जैसे में नसीब का साथ काफी अच्छा मिल सकता है उसे प्रेकार अगर आप विवाई तो आपके जो वाई-वाई जो इदार है उनके साथ आप आपकी आपकी अच्छी देखी जाएगी आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप किसी के रिलेशन्शिप में तो उनके साथ या उनके साथ चोटी मोटी बातों को लेकर प्राप्लों काउपलिकेशन हो सकते हैं अब यही जो बात है आपका जो भी कार रिशेतर है उससे भी जादा रिलेट करेगा उसे प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत उपन निरने बिल्कुल भी नहीं लेना, उसमें आपके जो अंदाज है वो चोकने के संभावना काफी जदा बन रही है, आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ भी चोटे मुटे बातों को लेकर तू तू मैं मैं हो स करने जा रहा है आज कर दो दिन है तोड़ा स्ट्रेश्वल साबित हो सकता है लेकिन कई जो आपके काम है वो पूरे होते हुए नजर आएंगे, घर के जो लोग है, उनके साथ आपकी जो हार्मनी है, वो काफी अच्छे देखे जाएगे, खास करकर अगर आपके से के रिलेशनशिप में हैं, उनके साथ भी आपकी जो हार्मनी है, वो काफी अच्छे देखे जाएगे, घूमना फिर पूर्ण है जो भी आपके कारिशे त्रेमा पर के जो लोग होंगे वहां पर के जिस्तरी वर्ग होंगे उनसे आपको थोड़ा सा बचना होगा वसी प्रकार अगर आप किसी के नहीं लेना। आपके age से उमर से ज़्यादा बढ़े है उनके साथ मुलाइक ओसकते है गब सपोसकते है उनसे कुछ अच्छी मदद भी आपको मिल सकते है आजके दिन कुछ अच्छे लाब वगरा भी आपको मिलने के संभवना काफी ज़्यादा बन रहे हैं उसे परकार आपके जो वाइबाई जो डिदार है उनके साथ आपके जो हार्मली है वो भी काफी अच्छे देखे जएगे तो गुल मिलाकर देखा जा तो आज का जो दिन है आपके लिए शुपुफल अधाय साबित होगा, उसी प्रकार आपके भागी भाव में से शुक्र के साथ आपके द्वितिया भाव का जो हर्शल है, वो शड़ाश्टर क्योग करने जा रहा है और आपके भागी भाव में से बुद्धा के साथ आपके तृतिय अबाओ का जो वक्री मंगल है वो प्रतियोग करने जा रहा है तो आने वाले दोसे तिन तिन काफी ज़ादा महतोपुन साबित होगे आपको स्वायंत पे स्वास्त के बारे में ध्यान रखना बहुत ही ज़ादा आवश्यक होगा जो भी आपका कारिक शत्रे ये सरे लेडर किसी प्रकर के जो डॉक्मेटिशन के बाते हैं वो बिल्कुल भी नहीं करना स्वास्त के जो बाते हैं काफी ज़ादा महतोपुन साबित होती है उसे प्रकर आने मेले दोसे तिन दिनों में आपके जो वाई-वाई जोड़ीदार है उनमें और आपमें चोटी जो मुटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है अब यह जो तकरार है वो काफी ज़्यादा बढ़ भी सकती है तो स्वायम के उपर थोड़ा सा नियन तन रखना ज्यादा आवश्यक होगा तो दोस्तों यह था दिनांग 29 नवंबर 2022 का संपुर्ण राशिफल आपको यह राशिफल कैसे लगा आपने किस प्रकार से अनुबह किया निजए कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है विरा मांड़े सिद्धियास्ट्रो इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना धन्यवार